के हरिकोटा स्पेस सेंटर इसरो में आज दोपहर दो बजकर तिरालीस मिनट पर चंद्रयान दो को अंतरिक्ष में भेजकर भारत ने पूरी दुनिया में इतिहास रचा है। जाहिर है कि यह कहना गलत नहीं होगा कि ये उपलब्धि भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण मानी जाएगी। भारत देश के लिए वो गोल्डन मोमेंट रहा जब इसरो स्पेस सेंटर ने चंद्रयान दो को लॉन्च करने के बाद भारत का नाम सुनहरे अक्षरों में लिख दिया। चलिए थोड़ा विस्तार से जानते हैं चंद्रयान दो के बारे में। चंद्रयान दो में कुल चौदह अंतरिक्ष उपकरण हैं, जिसमें से तेरह भारतीय और एक nasa का अंतरिक्ष उपकरण है। इसका वजन कुल तीन दशमलव आठ टन है। ये तीन हिस्सों में बटी हुई है, ऑर्बिटर, लैंडर, रोवर। श्रीहरिकोटा से लॉन्च हुआ था चंद्रयान दो। इसरो का सबसे ताकतवर रॉकेट है G S L V M K three. भारतीय समय के मुताबिक दोपहर के दो बजकर तिरालीस मिनट पर चेन्नई में हरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र स्पेस सेंटर सैटेलाइट से चंद्रयान दो सैटेलाइट सफल लॉन्चिंग के बाद अब करीब 48 से बावन दिनों के बाद चांद की कक्षा में स्थापित हो जाएगा और उसे चांद के वातावरण और अन्य ज़रूरी जानकारी मिल पाएगी, जैसे चांद पर पानी का होना, वो पानी कहाँ से आया, इन सब के बारे में हम सबको पता चलेगा। आपको बता दें कि पहले ये लॉन्चिंग 15 जुलाई को होनी थी, लेकिन तकनीकी खराबी के कारण इसका काउंटडाउन छप्पन मिनट पहले रोक दिया गया था। चेन्नई से लगभग 100 किलोमीटर दूर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में दूसरे लॉन्च पैड से चंद्रयान दो का प्रक्षेपण दोपहर दो बजकर तिरालीस मिनट पर किया गया। इस मिशन की लागत 978 करोड़ रुपए है। कई दिग्गज वैज्ञानिकों ने इस कदम के लिए इसरो की प्रशंसा भी की। गौरतलब है कि अगर हिंदुस्तान अपने मंसूबे में कामयाब होता है तो यह एक बहुत बड़ा और ग्लोबल अंतरिक्ष जगत के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा।